बदला लेने के लिए की हत्या दो हत्यारे गिरफतार साउतिस्ट मारपीट की मामूली सी घटना के बाद बदला लेने के लिए अपने ही जानकार की हत्या कर दी और फरार हो गया पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया और वारदात में इस्तेमाल होने वाला चाकू भी बरामत कर लिया है दोनों आरोपियों की पैचान विक्की उर्फ रितिक उर्फ शुबम निवासी ताजपूर पहाडी बदरपूर और कोहिनूर उर्फ चवन्नी निवासी बुद्वियार जेतपूर के रूप में हुई है 37 जिले की DCP इशा पांडे ने बताये की पुलिस को सूचना मिली थी कि किसी ने फोन करने वाले के पडोसी को चाकू मार दिया है जिसे एमस अस्पताल में बर्ती किया गया है सूचना के बाद बदरपूर थाना पुलिस तुरन ताजपूर पहाडी पहाडी पहुंची पर पता चला कि तीन लोगों ने एक वैक्ती केशव उर्फ काके निवासी ताजपूर पहाडी बदरपूर को चाकू मार दिया है। अत्यारों को पकड़ने के लिए पुलिस टीम का गठन किया गया। पहले हत्या के प्रयास के मामले में शामिल है और आरोपीबिक की पहले हत्या के प्रयास और चोरी के दो मामलों में शामिल रहा है। पुलिस ने दोनों हत्यारों को गिरफतार करके आगे की कारवाई शुरू कर दी है। शादी समारों में मामली जगडा हत्या की वजया बन गया। जिस लड़की की विरोधी कुटके लड़कों ने पिटाई की थी। पिटने वाले विवक ने अपने तीन साथियों के साथ मिलकर एक विवक की चाकु घोपकर हत्या कर दी। और फरार हो गए। पुलिस ने दोन हत्यारों को चाकु के साथ गिरफतार करके भेज दिया है जेल। कैमरमेन एमंद के साथ राकेश रावत टॉप स्टोरीज दिल्ली। टॉप स्टोरी बिरो के लिए दिल्ली से राकेश रावत की रिपोर्ट।